हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मैथ का इम्पोर्टेंट सेशन, क्षेत्रफल एवं आयतन मेंसुरेशन का part eight. Part one, part two, part three और पार्ट फोर, पार्ट फाइव और पार्ट सिक्स, पार्ट सेवन मैंने आपको कवर करा चुकी हूँ। तो गाइस आप सभी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, उसमें मैंने टॉपिक्स वाइज कवर कराई हूँ। तो गाइस जितने भी student all exam government job की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सो लाइक और सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। तो गाइस सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे, बेलन सिलेंडर पढ़ेंगे। ओके, तो मैंने आपको इसमें क्या पढ़ाऊँगी, बेलन सिलेंडर पढ़ाऊंगी। तो इसमें बेलन के फार्मूले और इससे रिलेटिव क्वेश्चन को मैं कवर कराऊंगी। ओके, तो क्षेत्रफल एवं आयतन ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चैप्टर है जो कि एग्जाम में इससे रिलेटिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तो देखिए बेलन सिलेंडर, तो इसका फार्मूला क्या होता है, तो इसमें ये बेलन है और इसका ये क्या है, इसका वृत्त है। ओके, तो दोनों इसका क्या है, ये वृत्त है और इसमें साइड में इसका क्या रहेगा, ऊंचाई, और इसके ये केंद्र बिंदु होगी। ओके, तो ये क्या हो जाएगी इसकी त्रिज्या। ओके, इधर भी ये केंद्र बिंदु और इधर ये इसकी त्रिज्या हो जाएगी और ये त्रिज्या। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें बेलन सिलेंडर, तो इसमें बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल के क्या होता है, आधार की परिधि इंटू ऊंचाई होता है। और इसमें क्या लिख सकते हैं, two pi R H into sorry H लिख सकते हैं, इंटू एच लिख सकते हैं। और इसमें शॉर्ट में क्या लिखेंगे, टू पाई आर एच लिखेंगे। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ, आधार की परिधि इंटू ऊंचाई और इसमें two pi R into H लिख सकते हैं और शॉर्ट में क्या लिख सकते हैं, टू पाई आर एच लिख सकते हैं। ओके, उम्मीद करती हूँ कोई आपको फार्मूले समझ में आ रहे होंगे। तो गाइस ये फार्मूले आपको याद रहेंगे तो आप क्वेश्चन को बहुत ही आसान ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं और इससे क्वेश्चन ज़रूर से पूछे जाते हैं। तो गाइस आप सभी कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। ओके, तो देखिए नेक्स्ट दिया है बेलन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। तो क्या दिया है फार्मूला इसका, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल प्लस दोनों वृत्ताकार सतहों का क्षेत्रफल। ओके, तो ये दोनों इसके क्या हो जाएंगे, वृत्त हो जाएंगे। ओके, और दोनों को हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। ओके, तो two pi r h plus two pi r square हो जाएगा और इसकी शॉर्ट में लिखेंगे टू पाई आर ब्रैकेट में h plus R. Okay, third दिया है बेलन का आयतन। बेलन का आयतन दिया है इसमें, तो आधार का क्षेत्रफल इंटू ऊंचाई होता है। ओके, आधार का क्षेत्रफल इंटू ऊंचाई होता है और इसका क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। ओके, तो इतना सभी को समझ में आया तो नोट कर लीजिए। तो बेलन और सिलेंडर से इन जो भी क्या दिए हैं फार्मूले, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक बेलन के आधार की त्रिज्या 14 सेंटीमीटर एवं उसकी ऊंचाई 5 सेंटीमीटर, उसके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल एवं आयतन ज्ञात कीजिए। ओके, तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर से पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या करना है, इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन के। तो देखिए बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच होता है के, टू पाई आर एच होता है। के तो इसमें हमको क्या करना है, टू इंटू पाई का हम मान क्या होता है, सात बट्टा दो के, पाई का मान क्या होता है इसमें, बाईस बट्टा सात होता है। के इंटू रेडियस हमको इसमें कितना दिया है, त्रिज्या, तो इसमें चौदह दिया है के इंटू और ऊंचाई हमको दी है पाँच सेंटीमीटर के, ऊंचाई हमको कितनी दी है, पाँच सेंटीमीटर दी है। तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। तो देखिए सात से चौदह कितने बार में कट जाएगा, दो बार में के। तो इसमें क्या करेंगे, बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस इंटू पाँच दूनी दस के। तो इसमें चौवालीस इंटू दस करेंगे कितना मिल जाएगा हमको, चार सौ चालीस वर्ग सेंटीमीटर मिलेगा के। तो बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या मिलेगा हमको, 440 वर्ग सेंटीमीटर में मिलेगा के। इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें हमको क्या करना है आगे, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है? तो इसमें टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर होता है। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है? टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर. के तो इसमें क्या करना है, दो इंटू पाई का मान होता है बाईस बटा सात होता है और आर इसका रेडियस कितना दिया है चौदह सेंटीमीटर के इंटू ऊंचाई हमको कितना दिया है पाँच, पाँच सेंटीमीटर प्लस रेडियस चौदह सेंटीमीटर दिया है। के इतना सभी को क्लियर हुआ। आगे हमको इसमें क्या करना है, सात से चौदह कट जाएगा दो बार में, बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस और चौवालीस इंटू दो करेंगे तो मिल जाएगा अट्ठासी इंटू चौदह प्लस पाँच करेंगे मिल जाएगा इसमें कितना उन्नीस के उन्नीस मिल जाएगा। तो इसमें हम क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे। ओके, तो इसमें अट्ठासी इंटू उन्नीस करेंगे तो कितना मिल जाएगा इसमें सोलह सौ बहत्तर वर्ग सेंटीमीटर के सोलह सौ बहत्तर वर्ग सेंटीमीटर मिलेगा। के इतना सभी को क्लियर हुआ। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को ज़रूर से समझ में आ रहा होगा। तो आगे इसमें क्या पूछा है, इसका आयतन के तो आयतन हम यहाँ पे निकालेंगे। तो वेलन का आयतन, वेलन का आयतन का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है के तो बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। के आगे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो पाई का मान क्या होता है, बाईस बटा सात होता है और आर स्क्वायर त्रिज्या इसमें कितनी दी है, चौदह सेंटीमीटर। तो चौदह इंटू चौदह और ऊंचाई हमको दी है पाँच सेंटीमीटर। के इतना सभी को क्लियर हुआ। आगे इसमें वैल्यू कट जाएगी, सात से चौदह कट जाएगा दो बार में। ओके, तो इसमें हम क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे। तो इसमें कितना जाएगा, बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस मिलेगा, इंटू चौदह इंटू पाँच करेंगे तो कितना मिल जाएगा सत्तर। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस इंटू चौदह इंटू पाँच करेंगे सत्तर, गुणा कर लेंगे चौवालीस इंटू सत्तर करेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा इसमें तीन सौ अस्सी घन सेंटीमीटर। ओके, तो ये किस में रहेगा, घन सेंटीमीटर में। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ।
उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो इसमें मैं फिर से समझा देती हूँ। तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का मान, सॉरी फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। टू इंटू बाईस बटा सात इंटू चौदह इंटू पाँच, ओके। और इसमें सात से चौदह कट जाएगा दो बार में, बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस इंटू पाँच इंटू दो करेंगे दस, गुणा कर लेंगे चार सौ चालीस वर्ग सेंटीमीटर होगा। और आगे इसमें क्या पूछा है, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, okay, two pi R bracket में एच प्लस आर होगा और टू इंटू बाईस बटा सात इंटू चौदह इंटू ब्रैकेट में पाँच प्लस चौदह होगा, ओके। चौदह कट जाएगा सात से दो बार में, बाईस इंटू दो चौवालीस, चौवालीस इंटू दो करेंगे अट्ठासी इंटू पाँच इंटू सॉरी पाँच प्लस चौदह करेंगे तो कितना आ जाएगा उन्नीस, ओके। तो इसमें गुणा कर लेंगे तो आ जाएगा सोलह सौ बहत्तर वर्ग सेंटीमीटर में आएगा। और इसका आयतन निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, इसमें पाई दिया है, आर स्क्वायर एच दिया है और बाईस बटा सात इंटू चौदह इंटू चौदह इंटू पाँच रखेंगे, चौदह कट जाएगा सात से दो बार में, बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस, चौदह इंटू पाँच करेंगे सत्तर, ओके। गुणा कर लेंगे तो जाएगा तीन सौ अस्सी घन सेंटीमीटर, ओके। तो यही इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो गाइस ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर से देखने को मिलते हैं, तो कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा, ओके। तो नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक बेलनाकार टंकी की धारिता 1540 मीटर क्यूब तथा इसका व्यास 14 मीटर है तो टंकी की गहराई ज्ञात कीजिए, ओके। तो इसमें टंकी की गहराई ज्ञात करना है, तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको फार्मूले पता है तो आप क्वेश्चन को बहुत ही आसान ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं, ओके। तो देखिए इसमें क्या करना है, तो इसमें दिया है वेलन का आयतन, ओके। तो वेलन का आयतन का फार्मूला होता है इसमें pi R square H, pi R square H होता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, तो इसका धारिता, धारिता पूछा है तो इसका ये क्या होता है, इसका आयतन। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। धारिता का मतलब होता है आयतन। तो बेलन का आयतन इसमें दिया है 1540। ओके, तो 1540 दिया है। पाई का मान होता है बाईस बटा सात इंटू और रेडियस, तो इसमें व्यास कितना दिया है, 14 मीटर दिया है। त्रिज्या पता करना है तो इसमें क्या करेंगे, 14 का आधा करेंगे तो हमको त्रिज्या कितनी मिल जाएगी, इसमें सात मिल जाएगी। ओके, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी इसमें, सात इंटू सात और ऊंचाई, ऊंचाई हमको इसमें पता करना है। ओके, तो देखिए वैल्यू इसमें कैंसिल हो जाएगी, सात से पंद्रह सौ चालीस कट जाएगा कितने बार में, सात दूनी चौदह हो जाएगा। ओके, फिर एक बचा सात दूनी चौदह जीरो। के दो सौ बीस बार में ये कट जाएगा पंद्रह सौ चालीस सात से। के और इसमें हम क्या करेंगे, बाईस से दो सौ बीस कट जाएगा दस बार में और इसमें सात से सात ये कैंसिल हो जाएगा तो इसकी ऊंचाई कितनी आ जाएगी, दस सेंटीमीटर। ओके, तो यही इसका राइट आंसर बनेगा। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था। ओके, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक लंब वृत्तीय बेलन की लंबाई 40 सेंटीमीटर तथा आधार की त्रिज्या 3.7 सेंटीमीटर है तो इस बेलन का आयतन वक्र पृष्ठ तथा संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कीजिए। ओके, तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें क्या पूछा है, इसका बेलन का आयतन। ओके, तो बेलन का आयतन का फार्मूला होता है इसमें पाई आर स्क्वायर एच होता है। ओके, तो बेलन का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। ओके, तो इसमें पाई का मान होता है बाईस बटा सात इंटू रेडियस, त्रिज्या इसमें कितनी दी है, तीन पॉइंट सात सेंटीमीटर। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, सात बटे में दो लिख सकते हैं। ओके, तो तीन पॉइंट सात सेंटीमीटर को क्या लिख सकते हैं, सात बटे में दो लिख सकते हैं। तो रेडियस हमारी कितनी आ जाएगी इसमें, सात बटे में दो इंटू सात बटे में दो इंटू ऊंचाई, लंबाई हमको इसमें चालीस सेंटीमीटर दी है। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, दो से दो ये चार बार में ये कट जाएगा, चार से चालीस कट जाएगा दस बार में, और इसमें सात से सात ये कैंसिल हो जाएगा, और इसमें क्या करेंगे सात इंटू बाईस, तो इधर ही कर लेंगे इसको, सात इंटू दस करेंगे सत्तर हो जाएगा, और इधर बाईस के, तो इसमें हम गुणा करेंगे सात इंटू दस करेंगे सत्तर आ जाएगा, बाईस इंटू सत्तर करेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा इसमें, तो इसमें आ जाएगा दो शून्य शून्य जाएगा और सात दूनी चौदह का चार के, सात दूनी चौदह का चार, एक बचा सात दूनी चौदह और एक कितना हो जाएगा इसमें पंद्रह, पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ चालीस सेंटीमीटर क्यूब में होगा। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो ये किसमें होगा, पंद्रह सौ चालीस सेंटीमीटर क्यूब में होगा। ओके, आगे इसमें हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें क्या पूछा है, इसका आयतन हमने सॉल्व कर लिए, वक्र पृष्ठ के, तो बेलन का वक्र पृष्ठ क्या होगा, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर इसका फार्मूला क्या होता है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का फार्मूला होता है टू पाई आर एच होता है के, टू पाई आर एच होता है के। तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, टू इंटू बाई बाईस बटा सात इंटू रेडियस हमको कितना दिया है इसमें, सात बटे में दो दिया है, इंटू ऊंचाई हमको दी है इसमें चालीस के। तो इसमें हम क्या कर लेंगे, वैल्यू कैंसिल हो जाएगी के, सात से सात ये कैंसिल हो जाएगा, दो से दो ये कैंसिल हो जाएगा के। तो इसमें बचा क्या, बाईस और चालीस, तो बाईस इंटू चालीस के, तो बाईस इंटू चालीस करेंगे तो शून्यम शून्य आएगा, चार दूनी आठ और फिर चार दूनी आठ आएगा के, आठ सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर के। तो किसमें आएगा ये, आठ सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर के। तो इसका संपूर्ण पृष्ठ क्या होगा, तो यहाँ पे सॉल्व करते हैं, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा इसमें, तो देखिए यहाँ पे लिख देती हूँ, तो टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर होगा के, यही होगा इसका फार्मूला के।
तो क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो इसमें टू इंटू पाई का मान होता है बाईस बटा सात इंटू रेडियस हमको कितना दिया है, इसमें सात बटे में दो दिया है। ओके, सात बटे में दो आ जाएगा इंटू और इसकी ऊंचाई कितनी दी है, चालीस सेंटीमीटर के, और रेडियस कितना दिया है, सात बटे में दो के। इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें हमको क्या करना है, वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। ओके, तो इसमें सात से सात ये कैंसिल हो जाएगा, दो से दो ये कैंसिल हो जाएगा, तो इसमें क्या बचा, बाईस बचा। ओके, तो बाईस इंटू और चालीस प्लस सात बटा दो को सॉल्व करेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा, इसमें सत्यासी बटे में दो मिलेगा। ओके, तो सत्यासी बटे में दो और बाईस कट जाएगा दो से, कितने बार में कट जाएगा ये, ग्यारह बार में। ओके, सत्यासी इंटू ग्यारह करेंगे तो आंसर क्या बन जाएगा इसमें, नौ सौ सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, तो यही इसका राइट आंसर बनेगा। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फिर से समझा देती हूँ। तो देखिए, बेलन का आयतन क्या होता है, इसमें पाई आर स्क्वायर एच होता है और बाईस बटा सात आ जाएगा इंटू और तीन पॉइंट सात सेंटीमीटर दिया है इसके त्रिज्या, तो इसका क्या रखेंगे, सात बटे में दो रखेंगे। ओके, तो ये सात बटे में दो इंटू सात बटे में दो इंटू और इसकी ऊंचाई चालीस सेंटीमीटर दी है। ओके, दो से दो ये चार बार में कट जाएगा, दो दूनी चार और चार से चालीस कट जाएगा दस बार में, सात से सात ये कैंसिल, बाईस इंटू सात इंटू दस करेंगे सत्तर, गुणा कर लेंगे तो जाएगा पंद्रह सौ चालीस सेंटीमीटर क्यूब में आएगा। ओके, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल पूछा है तो टू पाई आर एच होता है, टू इंटू बाईस बटा सात इंटू सात बटे में दो इंटू चालीस होगा। सात से सात ये कैंसिल, दो से दो ये कैंसिल, बाईस बटे में चालीस तो आ जाएगा आठ सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा। ओके, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का फार्मूला होता है टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर होगा। ओके, तो दो इंटू बाईस बटा सात इंटू सात बटा दो इंटू ब्रैकेट में चालीस प्लस सात बटा दो रहेगा।
सात से सात कैंसिल, दो से दो कैंसिल, तो बाईस इंटू चालीस प्लस सात बटा दो को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा कितना, सत्यासी बटा दो। सत्यासी बटा दो आ जाएगा तो दो से बाईस कट जाएगा ग्यारह बार में, तो सत्यासी इंटू ग्यारह करेंगे तो आ जाएगा इसका आंसर नौ सौ सत्तावन सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा। ओके, तो उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो थोड़ा सा कैलकुलेट क्वेश्चन था पर बहुत ही इजी क्वेश्चन था। आपको फार्मूले याद है तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, आधार त्रिज्या सात सेंटीमीटर और ऊंचाई बीस सेंटीमीटर वाले लंबवृत्तीय बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयतन कितना होगा। ओके, तो देखिए इसमें ये इसका ये क्या है, बेलन है। ओके, तो ये बेलन है इसका, तो इसकी ये क्या है, त्रिज्या है के ये केंद्रीय बिंदु है और इसमें भी ये क्या है, इसकी केंद्रीय बिंदु और ये त्रिज्या होगी इसकी और ये इसकी ऊंचाई होगी। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। तो ऊंचाई इसमें कितनी दी है, बीस सेंटीमीटर दिया है और त्रिज्या सात सेंटीमीटर दिया है। ओके, तो त्रिज्या सात सेंटीमीटर दिया है। ओके, तो क्वेश्चन को आगे सॉल्व करते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो इसमें क्या पूछा है, इसका लंबवृत्तीय बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। ओके, तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर होगा। ओके, तो क्वेश्चन आगे सॉल्व करते हैं। तो टू पाई का मान होता है इसमें बाईस बटे में सात इंटू होगा यहाँ पे, इंटू रेडियस हमको कितना दिया है, सात सेंटीमीटर दिया है, इंटू ब्रैकेट में ऊंचाई कितनी दी है, बीस सेंटीमीटर। के तो बीस प्लस और इसमें आर रेडियस सात सेंटीमीटर दिया है। के बराबर में क्या करेंगे, वैल्यू कैंसिल हो जाएगी इसमें। के सात से सात ये कैंसिल हो जाएगा, तो बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस होगा, इंटू बीस प्लस सात करेंगे सत्ताईस। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें चौवालीस इंटू सत्ताईस करेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा इसमें? ओके, ग्यारह सौ अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर में मिलेगा। ओके, इतना क्लियर हुआ। तो इसमें कितना मिल जाएगा आंसर? ग्यारह सौ अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर मिलेगा। ओके, आगे इसका क्या पूछा है? आयतन। ओके, तो बेलन का आयतन क्या होता है? इसका आयतन, बेलन का आयतन हो जाएगा इसमें पाई आर स्क्वायर एच होगा। ओके, तो बेलन का आयतन का फार्मूला क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच होगा। ओके, बराबर पाई का मान होता है बाईस बटा सात इंटू रेडियस हमको दिया है इसमें सात सेंटीमीटर, सात इंटू सात और ऊंचाई हमको बीस सेंटीमीटर दिया है। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें हम क्या करेंगे, बाईस बटा सात इंटू सात इंटू सात करेंगे उनचास हो जाएगा, सत सती उनचास इंटू बीस। ओके, तो इसमें उनचास कट जाएगा सात से, कितने बार में कट जाएगा? सात बार में। ओके, तो इसमें क्या करेंगे, इसमें यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, सात इंटू बाईस करेंगे तो जाएगा एक सौ चौवन इंटू बीस करेंगे तो इसमें आंसर क्या बन जाएगा, तो इसमें तीन सौ अस्सी सेंटीमीटर क्यूब होगा। ओके, तो यही इसका राइट आंसर बनेगा। ओके, उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो फिर से समझा देती हूँ। तो देखिए, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा है कि तो टू पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर दो इंटू बाईस बटा सात इंटू सात आ जाएगा रेडियस इंटू ऊंचाई बीस प्लस और त्रिज्या इसमें सात दी है। ओके, सात से सात ये कैंसिल, बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस इंटू बीस प्लस सात करेंगे सत्ताईस, गुणा कर लेंगे तो जाएगा ग्यारह सौ अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। और आयतन का पूछा है इसमें तो पाई आर स्क्वायर एच होगा, बाईस बटा सात इंटू सात इंटू सात इंटू बीस होगा। तो इसमें बाईस बटा सात इंटू सात इंटू सात करेंगे उनचास होगा, उनचास कट जाएगा सात से, सात बार में कटेगा। तो इसमें बाईस इंटू सात करेंगे एक सौ चौवन बिन और इंटू बीस आ जाएगा, गुणा करेंगे तो आ जाएगा तीन सौ अस्सी सेंटीमीटर क्यूब। ओके, उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो गाइस आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो नोट कर लीजिए, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर से पूछे जाते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक बेलन के आधार का व्यास 14 सेंटीमीटर है तथा इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 440 मीटर स्क्वायर है, तो बेलन की ऊंचाई कितनी है? ओके, तो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें क्या पूछा है, इसका वक्र पृष्ठ, ओके, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, इसका फार्मूला। तो इसका फार्मूला होता है टू पाई आर एच होता है। ओके, टू पाई आर एच होता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, टू इंटू बाईस बटा सात इंटू रेडियस हमको कितना दिया है, इसमें व्यास दिया है इसमें चौदह सेंटीमीटर, तो त्रिज्या इसमें निकालेंगे हम, तो चौदह का हम क्या करेंगे, आधा करेंगे, तो कितना मिल जाएगा हमको त्रिज्या, सात सेंटीमीटर। ओके, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी इसमें, सात इंटू ऊंचाई हमको कितनी दी है इसमें पता नहीं हमको, तो इसमें ऊंचाई इसका पता करना है। तो बेलन की ऊंचाई इसमें कितनी होगी, और वक्र पृष्ठ का इसमें कितना दिया है, चार सौ चालीस। ओके, तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, सात से सात ये कैंसिल हो जाएगा, और बाईस इंटू दो करेंगे चौवालीस, चौवालीस से चार सौ चालीस कट जाएगा। कितने बार में ये कट जाएगा, दस बार में ये कट जाएगा। तो इसकी ऊंचाई बराबर कितना जाएगा, दस सेंटीमीटर। ओके, तो दस सेंटीमीटर आ जाएगा। तो यही इसका राइट आंसर बनेगा। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक बेलनाकार खंभे के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 528 मीटर स्क्वायर है तथा इसका आयतन सत्ताईस सौ बहत्तर मीटर क्यूब है, तो खंभे की ऊंचाई कितनी होगी? ओके, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए इसमें क्या करना है, इसका बेलन का आयतन, ओके, बेलन का आयतन बराबर इसका फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। ओके, और इसका क्या पूछा है, वक्र पृष्ठ। ओके, तो वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, इसका फार्मूला टू पाई आर एच होता है। ओके, तो क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। और इसमें हमको क्या करना है, आयतन का सत्ताईस सौ बहत्तर दिया है और वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दिया है पाँच सौ अट्ठाईस के। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें भाग दे देंगे ओके। और इसकी ऊंचाई पूछा है इसकी तो और इसका रेडियस पता करेंगे के। रेडियस और ऊंचाई हमको पता करना है तो सबसे पहले हम इसकी क्या निकालेंगे, रेडियस के त्रिज्या निकालेंगे के। तो इसमें इसका आयतन कितना दिया है, सत्ताईस सौ बहत्तर बटे में वक्र पृष्ठ का कितना दिया है, पाँच सौ अट्ठाईस के। तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी, एस से एस कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर कैंसिल होगा के, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, तो इसमें क्या आ जाएगा, आर बटे में दो आएगा के। और इसमें सत्ताईस सौ बहत्तर कट जाएगा पाँच सौ अट्ठाईस से, कितने बार में ये कट जाएगा, पाँच पॉइंट दो पाँच के, तो दो सॉरी पाँच पॉइंट दो पाँच आ जाएगा के। और इसमें हम क्या करेंगे, गुणा कर लेंगे के, तो दो इंटू पाँच पॉइंट दो पाँच गुणा करेंगे कितना आ जाएगा इसमें, पाँच दूनी दस, दस का शून्य एक बचा, पाँच दो दूनी चार होगा और एक कितना हो जाएगा पाँच, पाँच दूनी दस के। तो इसमें दो संख्या के बाद पॉइंट है, दो संख्या के बाद पॉइंट लग जाएगा, तो इसमें आ जाएगा दस पॉइंट पाँच जीरो आ जाएगा। और दस पॉइंट पाँच जीरो का मतलब होता है इसमें इक्कीस बटे में दो के सेंटीमीटर में होगा ये के। इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसकी त्रिज्या कितनी आ गई, इक्कीस बटे में दो सेंटीमीटर के। आगे इसमें इसकी क्या पूछा है, ऊंचाई के। तो ऊंचाई कितनी होगी खम्भे की, तो देखिए वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल के, तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा, टू पाई आर एच होगा के, तो टू पाई आर एच होगा के। और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कितना दिया है, पाँच सौ अट्ठाईस दिया है, तो पाँच सौ अट्ठाईस बराबर दो इंटू पाई का मान होता है बाईस बटा सात इंटू रेडियस हमको कितना मिला, इक्कीस बटे में दो मिला। और ऊंचाई इसमें हमको कितना दिया है, इसमें हमको नहीं पता के, तो ऊंचाई हमको लेकर आना है, तो इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी। तो देखिए तो इसमें सात से इक्कीस कट जाएगा कितने बार में? तीन बार में ये कट जाएगा, ओके। और दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा, तीन से पाँच सौ अट्ठाईस कट जाएगा एक सौ छिहत्तर बार में, ओके। तो कितने बार में कट जाएगा? तीन से पाँच सौ अट्ठाईस, एक सौ छिहत्तर बार में ये कट जाएगा। और बाईस से एक सौ छिहत्तर कट जाएगा आठ बार में, ओके। तो इसकी ऊंचाई कितनी आ जाएगी? आठ मीटर, ओके। तो आठ मीटर इसका राइट आंसर बनेगा, ओके। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फिर से समझा देती हूँ। तो देखिए इसमें इसका क्या पूछा है, एक बेलनाकार खंभे के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल 528 मीटर स्क्वायर तथा इसका आयतन सत्ताईस सौ बहत्तर मीटर क्यूब है, तो खंभे की ऊंचाई कितनी है? आयतन बराबर पाई आर स्क्वायर एच होता है और वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच होता है, बराबर में 528 और सत्ताईस सौ बहत्तर इसमें भाग देंगे तो ये कितने बार में कट जाएगा? पाँच पॉइंट दो पाँच बार में ये कट जाएगा। और इसका रेडियस पता करना है हमको और ऊंचाई के, तो इसका एस से एस कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर कैंसिल होगा, पाई से पाई कैंसिल होगा, तो आर बटे में दो आएगा और पाँच पॉइंट दो पाँच आ जाएगा और इसमें गुणा कर लेंगे कितना जाएगा? दस पॉइंट पाँच जीरो के। और इसको क्या लिख सकते हैं? इक्कीस बटे में दो सेंटीमीटर। तो त्रिज्या आ जाएगी इसकी, त्रिज्या कितनी आ जाएगी? इक्कीस बटे में दो सेंटीमीटर। तो इसकी ऊंचाई लेकर आना है। तो वक्र पृष्ठ पर क्षेत्रफल का क्या होता है? वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल टू पाई आर एच होता है और इसमें इसका कितना दिया है? पाँच सौ अट्ठाईस दिया है, ओके। बराबर में दो इंटू पाई का मान होता है बाईस बटा सात इंटू रेडियस हमको दिया है इक्कीस बटे में दो और ऊंचाई हमको पता करना है सात से इक्कीस तीन बार में और तीन से पाँच सौ अट्ठाईस कट जाएगा एक सौ छिहत्तर बार में और दो से दो ये कैंसिल हो रहा है और बाईस से एक सौ छिहत्तर कट जाएगा आठ बार में, तो इसकी ऊंचाई कितनी आ जाएगी? आठ मीटर, ओके। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो नोट कर लीजिए, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर से देखने को मिलते हैं, तो कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा।
उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गए होंगे। तो गाइस आप सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और 50 लाइक सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। तो गाइस आपको क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो, जो भी समझ में नहीं आया हो क्वेश्चन, आप कमेंट में ज़रूर बता दिया करें। और गाइस आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.